नमस्कार अलीगढ़, मैं हूँ स्वतंत्र फोटो जर्नलिस्ट मनोज अलीगढ़ी। हमारे बीच में है विवेक सारस्वत जी, जो लगातार सात वर्षों से विश्व की, देश की सबसे बड़ी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी के नगर अध्यक्ष हैं। आइए बात करते हैं निकाय चुनाव को लेकर, जो तेजी से परिवर्तन हुआ है, समीकरण अलग अलग हो रहे हैं और रिजर्वेशन की अगर बात करें तो उस पर भी हाई कोर्ट की तरफ लोग गए हैं और पूरे में चुनाव की तैयारियाँ जोरों पर चल रही हैं। सभी पार्टी, सभी दल और सभी कार्यकर्ता पूरे तरीके से चुनाव के रंग में रंगे हुए हैं। ऐसे पे अगर भारतीय जनता पार्टी की अलीगढ़ की बात की जाए तो अपने मेयर को बनाने के लिए उस मेयर में क्या-क्या खूबियाँ होनी चाहिए, क्या-क्या विशेषताएँ होनी चाहिए जो सबके शहर के साथ-साथ सबके दिलों पर राज करे।
देखिए, मेयर एक महत्वपूर्ण दायित्व है जिसकर पूरे महानगर की साफ स्वच्छ सारी व्यवस्थाओं की ज़िम्मेदारी रहती है। एक योग्य व्यक्ति जो पूरे शहर को अच्छे ढंग से चला सके, शहर की व्यवस्थाओं को उत्तम रख सके, उनके शहर के नागरिकों का जीवन स्तर अच्छा रख सके, सफाई साफ सारी व्यवस्थाओं को सुचारू रूप से देख सके और नई योजनाएँ जिससे कि लोग शहर के अच्छा अच्छा जीवन स्तर जीने के लिए जो सारी आवश्यकता होती हैं उनका पालन कर सके, ऐसे व्यक्ति को नगर का मेयर बनना चाहिए।
डॉक्टर साहब, इस बार ओबीसी में सीट आई है तो पूरे समीकरण चरमरा गए हैं। जहां एक और जनरल कैटेगरी ज़्यादा शहर में है हमारे में, वहीं ओबीसी पर लोगों का मन बना है और लोगों ने विरोध भी व्यक्त किया है अपनी आपत्ति जाहिर कर कर। ऐसे में लोगों के मन में क्या है जो इस तरीके का विरोध प्रकट हो रहा है? कार्यकर्ता तो ओबीसी हो, एससी हो या माइनॉरिटी का हो या जनरल हो, कार्यकर्ता तो भाजपा का ही है।
देखिए, ये अन्य दलों के लोग इस सब चीज़ का विरोध कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी समाज के सभी वर्गों का प्रतिनिधित्व करती है, चाहे एससी हो, ओबीसी हो या जनरल हो, सभी से मिलकर भारतीय जनता पार्टी। अभी आपने कहा कि भारतीय जनता पार्टी विश्व का सबसे बड़ा दल है और भारत में भी सबसे बड़ी पार्टी है, तो फिर हमारे यहाँ ये सब मायने नहीं रखता कि टिकट किसको मिल रही है। हमारे यहाँ हर वर्ग में अच्छे नेता हैं और जो पार्टी के लिए काम करते रहते हैं।
आपने कहा भारतीय जनता पार्टी में ये मायने नहीं रखता कि कौन किस जाति और पार्टी का है, हम लोग वोट देते हैं, शायद यही कहा है।
जी।
एक राजीव अग्रवाल साहब का नाम था पिछली बार, वो आपकी ही पार्टी से थे, आखिर उनकी हार के पीछे कारण क्या थे?
जी। जी। देखिए, राजनीति में समीकरण बनते बिगड़ते रहते हैं। समाज के सभी वर्गों ने राजीव अग्रवाल जी को वोट दिया। कुछ बार उस चुनाव से पहले विधानसभा के चुनाव हुए थे। विधानसभा चुनावों में जहां सपा और बसपा में मुस्लिम मतों का अलग अलग बंटवारा हुआ था और उस चुनाव के दौरान राजनीतिक समीकरण कुछ बदल गए थे, जिसके कारण से उस चुनाव में हम वो सफलता प्राप्त नहीं करने पाए जो हमें प्राप्त करनी चाहिए थी। लेकिन जहाँ तक पार्षदों का प्रश्न है, हमने पिछले सारे कीर्तिमान ध्वस्त किए थे और हमारे अधिकतम पार्षद जीते थे।
हम लोग सकारात्मक उसी दिन से हमने शपथ ली थी कि हमें आगामी उसी दिन से तैयारियाँ शुरू कर दी थी और आज हमारी लगभग पूर्ण तैयारियाँ हैं और हम चुनाव में जाने के लिए तैयार खड़े हुए हैं।
ऐसे में अब तक अध्यक्ष जी कितने आवेदन आपके पास आ चुके हैं जो हमारे अलीगढ़ के मेयर की दावेदारी कर रहे हैं?
इस बार के जो आवेदनों की स्थिति है, मैं पिछली बार जब नगर निगम के चुनाव तब भी अध्यक्ष था और आज भी अध्यक्ष हूँ। आज मैं देख रहा हूँ कि मैं सो के उठ नहीं पाता तब तक तो घर पर भीड़ लग जाती है और वो लगातार पूरे दिन वो श्रृंखला अनवरत चलती रहती है। आज समाज के सभी वर्ग एक बड़ी मात्रा में भारतीय जनता पार्टी की टिकट चाहते हैं, भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़ना चाहते हैं। यही कारण चाहे अल्पसंख्यक वर्ग हो, चाहे हमारा दलित वर्ग हो या कोई भी वर्ग हो, उसके बड़ी संख्या में कार्यकर्ता, बड़ी संख्या में लोग भारतीय जनता पार्टी का टिकट चाहते हैं। और उसे पहले हम लोग देखते थे कि अल्पसंख्यक समाज से हमारे यहाँ प्रतिनिधित्व करने वाले या टिकट मारने वालों की संख्या बहुत कम होती थी। इस बार हम देख रहे हैं मुस्लिम वर्ग की महिलाएँ, पुरुष एक बड़ी संख्या में, बड़ी संख्या में जुलूसों के साथ टिकट मांगने के लिए आ रहे हैं और अपना आवेदन प्रस्तुत कर रहे हैं। और मैं उनसे पूछ भी रहा हूँ कि क्या वो चुनाव जीत सकते हैं, तो एक बड़ी संख्या में लोग दो दो सौ, ढाई ढाई सौ के रूप में, जुलूस के रूप में आ रहे हैं। उन्होंने कहा हम निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी से चाहते हैं, क्योंकि मोदी जी ने सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास को ईमानदारी के साथ इस देश में लागू किया है और इसलिए मुस्लिम वर्ग और हमारे दलित वर्ग और सारे वर्गों का भारतीय जनता पार्टी के प्रति विश्वास बढ़ा है।
अभी जो एप्लीकेशन आ रही हैं वो लगभग जो आपकी स्क्रीनिंग कमेटी है वो टोटल उसमें कितने लोगों पर आप चर्चा कर रहे हैं?
देखिए, स्क्रीनिंग कमेटी का अभी गठन प्रदेश से हो, हो गया है और स्क्रीनिंग कमेटी की अभी मीटिंग नहीं हुई है। हम लोग बैठेंगे, उसके बाद प्रत्येक वार्ड में जितने भी आवेदन आ जाएंगे उन सब पर हम वर्क करेंगे। पहले उस, उसमें तो तीन, हर, हर वार्ड के अंदर तीन लोगों को छांटा जाएगा और उस पर अभी चर्चा लगातार हमारी जारी है। जब टीमें छट जाएंगी फिर उसके बाद उन सबको क्षेत्र में भेजा जाएगा और क्षेत्र में भेजा, भेजने के बाद प्रदेश से उनकी घोषणा होगी।
कुछ लोग फिरका परस्त जो लोग होते हैं, जहाँ लाभ मिलता है वहाँ पहुँचते हैं धन बल के दम पर, क्या कुछ ऐसे नए चेहरे भी आ रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल नहीं दी जाएगी।
क्या उनको प्राथमिकता दी जाएगी?
हमारे यहाँ कार्यकर्ता को और कार्यकर्ता के कार्य को प्राथमिकता दी जाएगी। हमेशा होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इस प्रकार के प्रयास करते हैं। हमें ऐसा कोई प्रयास नज़र भी आएगा और कोई इस प्रकार का व्यक्ति करेगा तो पार्टी, भारतीय जनता पार्टी उसके नाम पर कतई विचार नहीं करेगी।
एक बड़े ही लोकप्रिय, जनप्रिय और उत्तर प्रदेश के बहुत से जिलों में अपना अस्तित्व रखने वाले परिवार का नाम आ रहा है कि टिकट उनके पाले में जा, जा रही है, कितनी सच्चाई है?
देखिए, टिकट का निर्णय भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व लेता है।
कोई भी परिवार भारतीय जनता पार्टी के लिए महत्वपूर्ण है और वो परिवार भी जिसकी ओर आप इशारा कर रहे हैं वो भी महत्वपूर्ण परिवार है। उसका भी इस भारतीय जनता पार्टी को खड़े करने में और आगे ले जाने में बहुत बड़ा योगदान है। तो इसलिए अगर कहीं भी टिकट जाती है तो भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश नेतृत्व तो उसमें निर्णय लेगा, जो संगठन में हित में होगा उस पर विचार किया जाए। अभी किसी प्रकार का कोई निर्णय पार्टी के द्वारा न लिया गया है, भविष्य में निश्चित रूप से लिया जाएगा और वो निश्चित रूप से संगठन और कार्यकर्ताओं के हित में लिया जाएगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
नब्बे वार्ड जो बने हैं अभी लगभग अलीगढ़ में नब्बे वार्ड हो गए हैं अपने नगर के, उन नब्बे वार्ड पर वार्ड मेंबर्स की आ, क्या रणनीति है, उनको किस तरीके से डायरेक्शन दिए जा रहे हैं?
देखिए, हम लोग प्रत्येक वार्ड में पहली बार हम सारे वार्डों में, पिछली बार सत्तर वार्ड थे, हम सत्तर में से सत्तावन वार्डों पर चुनाव लड़े थे। इस बार नब्बे वार्ड हैं, बीस वार्ड बढ़ गए, हम पूरे के पूरे नब्बे वार्डों पर चुनाव लड़ने के जा रहे हैं और हमने उसके लिए विभिन्न कमेटियाँ और हमने वहाँ सर्वे टीम भी बना दी गई हैं। हर वार्ड में हमारा सर्वेयर जाएगा, जो वहाँ जो हमारे प्रत्याशी हैं उनकी लोकप्रियता, उनके कार्य व्यवहार को चेक करेगा और उसके बाद हमें सूचित करेगा। हमारे मंडल मंडल की टीमें भी हमें इसके बारे में अवगत कराएंगी। उसके बाद ही हम निर्णय लेंगे स्क्रीनिंग कमेटी में कि हमें किसको चुनाव लड़ाना चाहिए।
क्या भाजपा इस बार अल्पसंख्यक कार्यकर्ताओं को भी अवसर देगी?
निश्चित रूप से, निश्चित रूप से पिछली इस बार हमने अल्पसंख्यक क्षेत्रों में अपना काम बहुत मजबूती के साथ करा। आज प्रत्येक बूथ पर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता मौजूद है। अल्पसंख्यक कार्यकर्ताओं ने भी हमारे लिए संघर्ष किया है, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो या विधानसभा का, उन्होंने बढ़ चढ़ कर भाग लिया। विभिन्न कठिन परिस्थितियों में उन्होंने उनका सामना करते हुए मजबूती के साथ वो भारतीय जनता पार्टी के साथ खड़े हैं और भारतीय जनता पार्टी भी उनके बारे में गंभीरता से विचार कर रही है और उन्हें चुनाव लड़ाएगी।
तो साथियों, ये थे मेरे साथ बहुत ही शानदार वक्ता और अध्यापक भी हैं पेशे से विवेक सारस्वती, जिन्होंने कम शब्दों में पूरी बात रखने की कोशिश की है। जो भी राजनीति से जुड़े लोग हैं वो वीडियोज़ को हमारे देखते रहें, क्योंकि चुनावी दौर चल रहा है, देखते रहें, दिखाते रहें और मनोज अलीगढ़ी को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जिंदाबाद।